दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ साथ शरीर में काफ़ी दिक्कतें आने लगती हैं। ये सब आप जानते भी होंगे और महसूस भी किया होगा, जैसे कि जोड़ों में दर्द, हड्डियों में दर्द, दांतों में दर्द, घुटनों में दर्द, मांसपेशियों में दर्द या फिर थकान या बाल झड़ना, ये स्किन बेजान हो जाती है, ये खून की कमी, अक्सर ये सारी प्रॉब्लम्स आ जाती है जब हमारी उम्र बढ़ती जाती है। तो दोस्तों, आज हम आपको इन्हीं प्रॉब्लम्स का हल बताएंगे इस वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को मेरा नमस्कार। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, इन सब प्रॉब्लम्स का कारण क्या होता है कि हम भोजन में अच्छे से पर्याप्त मात्रा में न्यूट्रिशंस नहीं लेते, मिनरल्स और विटामिन प्रॉपर से नहीं लेते, तभी हमारे शरीर में इतनी कमियां आ जाती हैं। तो आज दोस्तों मैं आपको ऐसी तीन चीज़ों के बारे में बताऊंगी। तीन चीज़ों से आपने एक remedy तैयार करनी है जिसका प्रयोग करके आप शरीर की इन सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं और आपके शरीर में भरपूर मात्रा में एनर्जी आएगी और स्किन भी चमकदार बनेगी। तो देर ना करते हुए चलिए बताते हैं आपको उन तीन चीज़ों के बारे में जिससे आपने एक remedy तैयार करनी है। पहली चीज़ है पॉपी सीड। पॉपी सीड यानी कि khaskhas. जो khaskhas होती है, आपने नाम भी सुना होगा इसका। छोटे छोटे बीज होते हैं, बिल्कुल जरा जरा से, और खाने का टेस्ट तो बढ़ा ही देता है। मीठे में दोस्तों अक्सर इसका यूज किया जाता है। इसके सेवन से आप नींद की परेशानी को दूर कर सकते हैं। जिन लोगों को नींद नहीं आती ठीक से, वो इसका सेवन करके अपनी नींद वाली प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। और जिन लोगों को हड्डियों का दर्द रहता है, हड्डियों में कटकट की आवाज़ आती है, घुटनों में दर्द रहता है या मांसपेशियों में दर्द रहता है, वो इसका सेवन जरूर करें। खासकर लेडीज़ की कमर में दर्द रहता है तो वो अगर khaskhas का यूज़ करते हैं तो उनकी कमर दर्द वाली प्रॉब्लम देखना कैसे चुटकियों में दूर होती है। khaskhas का सेवन करने से दोस्तों आप पेट की समस्याएं जैसे कि कब्ज, इनको भी दूर कर सकते हैं। चेहरे पर भी चमक लाती है और खासकर पाचन में ये बहुत ही हेल्प करती है उसे सही रखने में। तो पहली चीज़ होगी आपने लेनी है khaskhas. khaskhas लेनी है आपने आधा चम्मच। दूसरी चीज़ है बादाम। बादाम के फ़ायदों के बारे में आप सब जानते ही होंगे। बादाम खाने से इम्यूनिटी बढ़ती है, साथ ही साथ हमारा दिमाग भी तेज होता है। इसमें न्यूट्रिशंस भरपूर मात्रा में होते हैं। बड़े हों या बच्चे, सबको बादाम का सेवन जरूर करना चाहिए। बादाम में अच्छी मात्रा में प्रोटीन होता है, iron पाया जाता है, जिससे हमारे शरीर में कमियां कुछ भी नहीं होती। और हमारे शरीर में यदि खून की कमी हो जाती है तो बादाम के सेवन से आप पूरी कर सकते हैं। इसके सेवन से एनर्जी भी मिलती है और याददाश्त भी बढ़ती है और भी काफ़ी सारे फायदे मिलते हैं हमें बादाम से। बादाम खाने से दोस्तों आईक्यू लेवल भी बढ़ता है। बादाम में विटामिन ई, विटामिन के भरपूर मात्रा में होता है, तो हमारे बालों के लिए भी बहुत बढ़िया है। दिल दिमाग सब के लिए बहुत ही बढ़िया है बादाम। तो आपने लेने हैं छः से सात बादाम। लेने कैसे हैं वो मैं आपको बाद में बताऊंगी। दो चीज़ें हो गई। तीसरी चीज़ है तिल। तिल के बारे में भी सभी जानते हैं, जैसे कि सर्दियों में आप तिल की रेवड़ी वगैरह खाते होंगे या तिल कुट भी बनाकर खाते होंगे। हर घर में तिल का यूज़ किया जाता है, तिल का तेल भी यूज़ किया जाता है और तिल भी खाए जाते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। लेकिन दोस्तों आपको पता है तिल हमारे लिए कितने बढ़िया हैं, हमारी हेल्थ को कितना सुधार के रखते हैं। इनमें calcium होता है, iron, मैग्नीशियम होता है, जो दिल के लिए बहुत ही बढ़िया है। मांसपेशियों के लिए भी काफ़ी हेल्पफुल है ये। मांसपेशियों में दर्द हो जाता है ना, अगर आप तिल का सेवन करते हैं तो मांसपेशियों में दर्द बिल्कुल भी नहीं होगा। बच्चों को तो ज़रूर दें आप तिल, तिल भी दें, बादाम भी और khaskhas भी। जैसे हम आज remedy आपको बता रहे हैं, अगर ऐसी remedy आप बना कर देते हैं बच्चों को या बड़ों को तो देखना कितना फ़ायदा मिलेगा उनको। दोस्तों तिल के सेवन से आप हड्डियों को भी मजबूत कर सकते हैं। दांत आपके कमज़ोर हो गए हैं उन्हें सही कर सकते हैं, मसूड़ों को सही कर सकते हैं। तो कुल मिलाकर दोस्तों मैंने आपको तीन चीज़ों के बारे में बताया है। ये बहुत ही हेल्दी हैं चीज़ें और इनसे हम एक रेसिपी बना रहे हैं। तो चलिए बनाते हैं रेसिपी। इसके लिए दोस्तों मैंने आपको बताया, आपने आधा चम्मच लेना है khaskhas और छः से सात आपने बादाम लेने हैं और एक चम्मच लेना है आपने तिल। तिल अगर आपके पास ब्राउन तिल हो वो ले तो बढ़िया रहेगा, अगर वो नहीं है तो आप सफ़ेद तिल भी ले सकते हैं। अब आपने क्या करना है, तीनों चीज़ों को आपने सुबह भिगोना है एक गिलास पानी में। भिगोकर दोस्तों क्या होगा, ये पचने में आसान हो जाते हैं। जब भी हम इनका सेवन करते हैं तो बड़े हों या बच्चे आसानी से इनको पचा सकते हैं। जैसे कि आपने सुबह भिगो दिया इन तीनों चीज़ों को एक गिलास पानी में, शाम को यानी रात को जब आप सोते हैं तो आपने क्या करना है, इन तीनों चीज़ों का पेस्ट तैयार करना है। और वो पेस्ट कैसे लेना है, आप जब दूध पियेंगे रात को सोते वक्त, सोने से आधा घंटा पहले, तो दूध में आपने ये पेस्ट डालना है। पेस्ट डालकर दोस्तों आपने थोड़ा सा उबाल देना है दूध को, यानी थोड़ी देर पकाना है, बस दो से तीन उबाल दें, फिर आपने इसका सेवन करना है। अगर आप इसको फीका नहीं पी सकते तो टेस्ट के लिए आप इसमें खांड डाल सकते हैं, गुड़ डाल सकते हैं या फिर मिश्री डाल सकते हैं। मिश्री कौन सी लेनी है आपने, धागे वाली मिश्री। धागे वाली मिश्री आपको पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाती है। हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है धागे वाली मिश्री। तो आपने मीठा करने के लिए इसको धागे वाली मिश्री ले लेनी है। तो इस तरह से दोस्तों आपने दूध को बनाना है और ये पेस्ट दूध में डालना है और इसका सेवन करना है। तो आप देखेंगे कि आपकी हड्डियों का दर्द कैसे गायब होता है और शरीर में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनसे कैसे आपको छुटकारा मिलता जाता है। आपको थकान हो जाती है वो नहीं होगी दोबारा से। सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त सांस चढ़ जाता है आपको, वो नहीं चढ़ेगा। तो आज से दोस्तों आप इस remedy को घर पर तैयार करें, इसका सेवन करें। दस दिन में देखना दोस्तों आपको कितना फ़र्क नज़र आएगा। तो दोस्तों ये थे आज की तीन चीज़ें जिनसे आपने एक remedy तैयार करनी है। तो दोस्तों कैसी लगी आज की आपको हमारी remedy? अगर आपको इससे फ़ायदा मिले या मेरी remedy आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करें। ऐसी ही और remedies के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक धन्यवाद।